ओके चलिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे, अ, स्वस्थ होंगे और अपनी स्टडीज़ को आप अच्छे से कर रहे होंगे। चलिए फटाफट एक बार मैं सभी का नाम पढ़ लेता हूँ जो भी स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं। अ, एक बार चैट को ऊपर थोड़ा करेंगे ताकि नाम देख लेता हूँ कौन-कौन जुड़े हुए हैं। विकास कुमार, टेक्निकल विष्णु ठाकुर, मुन्नू कुमार, कुंदन कुमार, रुद्र, पवन यादव, प्रमोद देशमुख, नीलेश राय, गोविंद। चलिए सभी को जय हिंद, सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को बहुत बहुत प्यार। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास और वेट कर लेते हैं थोड़ा सा और, और कोई जुड़ जाए एक बार। सबसे पहले एक चीज़ कंफर्म करते हैं, सभी को आवाज़ और वीडियो क्लियर है, सब चीज़ ठीक है, ताकि हम स्टार्ट करें फिर क्लास को। ओके, भगवंत प्रणाम, अनिकेत, सोनिया, अभिनव, विनायक, पंकज, दीपक, सभी को जय हिंद। चलिए तो स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। और उससे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ, जय हिंद लक्ष्य। सभी को पहले ये बताना चाहता हूँ कि लास्ट क्लास के अंदर हमने क्या किया था। Thank you so much Surendra. चलिए लास्ट क्लास में हमने क्या किया था, तो लास्ट क्लास के अंदर हमने motion की इक्वेशन करी थी, यानी कि गति की समीकरण करी थी, जिसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी थी, काफ़ी डिटेल में हमने उसके बारे में बात करी थी। फिर उसके बाद हमने कई उसके क्वेश्चंस भी देखे थे। अब चलिए आगे बात करते हैं कि उसके बाद हमें क्या पढ़ना है। तो इसके बाद हम पढ़ते हैं न्यूटन लॉज ऑफ motion, यानी कि अब हम यहाँ पर बात करेंगे किसके, अब हम बात करेंगे न्यूटन के नियम, यानी कि लॉज ऑफ motion या लॉज ऑफ, आप कह सकते हो लॉज ऑफ न्यूटन या फिर न्यूटन के लॉज ऑफ motion, एनएलएम जिसको कहा जाता है, न्यूटन लॉज ऑफ motion. तो ये भी सही है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए पॉइंट यहाँ पर यह है कि अब हम देखने वाले हैं कि न्यूटन ने कौन-कौन से motion यानी कि गति के नियम हमें दिए थे। ठीक है, जय हिंद माही। ओके, अब देखिए यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सबसे पहले कि न्यूटन ने कौन-कौन से नियम यानी कि कौन-कौन से हमें लॉज दिए थे, और काफ़ी बेसिक सी चीज़ हम पढ़ चुके हैं, बट इस पे काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, थ्योरेटिकल थ्योरी वाले क्वेश्चंस इसमें काफ़ी बनेंगे। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि न्यूटन ने टोटल यहाँ पर हमें थ्री लॉ दिए थे, यानी कि तीन नियम दिए थे। अब बात यहाँ पर यह करनी है कि तीनों नियम में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात साथ-साथ करेंगे।
तो सबसे पहले हम देखते हैं फर्स्ट लॉ। कौन सा लॉ देखते हैं? पहला नियम यानी कि फर्स्ट लॉ। तो इस स्लाइड में आपको जो दिख रहा है ये हमारा प्रथम नियम है न्यूटन का। तो तीन में से पहला नियम हमारा न्यूटन का, हाँ प्रोजेक्टाइल इसके बाद आएगा, ठीक है गोविंद। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं न्यूटन का प्रथम नियम क्या कहता है। तो न्यूटन का प्रथम नियम ये कहता है कि जब भी कोई वस्तु विराम अवस्था में हो तो वो विराम अवस्था में ही रहेगी और गतिमान अवस्था में अगर है तो गतिमान अवस्था में ही रहेगी। अब यहाँ गतिमान जो लिखा है ये पूरा नहीं है, ठीक है, इसका ये चल नहीं रहा क्या, टच केबल यहाँ से चेक करना है, नहीं है। Good afternoon Laxman Kumar, Kundan Kumar, Dallaram. Uh, एक सेकेंड, थोड़ा सा आ, कुछ डिफिकल्टी होगी इसमें, थोड़ा वेट करें। सर प्रिंसिपिया बुक में ये नाइन सिक्सटीन एट्टी सेवन में प्रकाशन हुआ। ओके, नहीं हो रहा सर, आपका पकड़ी बिल्कुल। <laughs> चलो ठीक है, ओके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इस पे हम बात कर रहे थे तो ये न्यूटन का प्रथम नियम है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ है। तो जब हम फर्स्ट लॉ की बात करते हैं तो सबसे पहले हम इसमें क्या देखते हैं कि ये नियम किसने दिया था। तो अभी जो यहाँ पर जो लिखा हुआ उसके बारे में बाद में आता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये नियम असल में किसने दिया था। हम सब सोचते हैं कि ये न्यूटन का, न्यूटन ने दिया होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। इसका जो आइडिया है, इसका जो बेसिकली जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये लॉ के बारे में जो एक आइडिया किसने दिया था, तो ऑब्वियसली बात है न्यूटन ने ये नियम समझाया था, चलिए ये हम मानते हैं। बट यहाँ पर हमारा मेन बात है कि ये लॉ के बारे में मेन जो जिसने काम किया था वो कौन था, तो वो था गैलीलियो, ठीक है, वो था गैलीलियो। तो गैलीलियो जो थे साइंटिस्ट, उन्होंने बेसिकली इस नियम के बारे में ज़्यादा बात करी थी या इस नियम का आइडिया दिया था, और उसी आइडिया को फिर आगे उन्होंने बिल्ड किया है न्यूटन ने, ठीक है। तो इसको हम लॉ ऑफ गैलीलियो का लॉ भी कहते हैं। तो इसमें भी आप ध्यान रखना, गैलीलियो का नियम भी कहा जाता है न्यूटन के प्रथम नियम को। और इस नियम के अंदर अगर हम बात करें, इस लॉ के अंदर अगर हम बात करें तो इसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? लॉ ऑफ इनर्शिया। इनर्शिया यानी कि जड़त्व का नियम, इसको और क्या कहा जाता है? जड़त्व का नियम। तो देखा जाए तो फर्स्ट लॉ के इतने सारे आप नाम लिख सकते हो। गैलीलियो का लॉ है, गैलीलियो ने इसके बारे में आइडिया दिया था और गैलीलियो ने ये बोला था कि इस नियम को हम जड़त्व का नियम कहते हैं, यानी कि गैलीलियो ने जो ये नियम दिया था वो जड़त्व को समझाया था, वो उसको समझाया था कि जड़त्व क्या होता है। अब आप ये देखना कि किस तरीके से जड़त्व न्यूटन का फर्स्ट लॉ बना, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ से पहले हम ये गैलीलियो का लॉ समझते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया समझते हैं कि है क्या लॉ ऑफ इनर्शिया। फिर हम बात करेंगे कि ये जड़त्व एक बार समझ में आ जाएगा, फिर हम समझेंगे न्यूटन का प्रथम नियम क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके अंदर कि जड़त्व क्या होता है। देखो, अगर ये वर्ड समझ में नहीं आया तो ये नियम समझ में नहीं आएगा कि इनर्शिया क्या होता है, जड़त्व क्या होता है। मैं आपको एक चीज समझाना चाहता हूं कि किसी भी वस्तु का जो जड़त्व होता है वो एक गुण होता है। वो क्या होता है? एक गुण होता है, यानी कि वो एक प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, तो ये जड़त्व जो होता है एक तरीके का गुण होता है, यानी कि प्रॉपर्टी होती है किसी भी बॉडी की। और ये प्रॉपर्टी जो होती है, ये गुण जो होता है, ये मास पे निर्भर करता है, यानी कि द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो आपको यहाँ से क्या समझना है कि जड़त्व का जो गुण है, इनर्शिया की जो प्रॉपर्टी है, वो द्रव्यमान पर निर्भर करती है, यानी कि मास पर डिपेंड करती है। अब यहाँ पर हम ये भी समझते हैं कि द्रव्यमान हर एक वस्तु के पास होता है, ऐसी कोई भी वस्तु इस ब्रह्मांड में नहीं है जिसके पास द्रव्यमान नहीं है। तो मैं या क्या यहाँ पर यह चीज कह सकता हूँ, क्या ये चीज कह सकता हूँ कि हर एक वस्तु के पास जड़त्व का गुण है? बिल्कुल। तो हम कह सकते हैं कि प्रत्येक, है ना, प्रत्येक वस्तु के पास जड़त्व होता है, जड़त्व का गुण होता है, प्रत्येक वस्तु के पास जड़त्व का गुण होता है। तो जड़त्व का गुण होता है यानी कि जो हर एक बॉडी होती है उसके पास जड़त्व का गुण होता है, उसके पास इनर्शिया की प्रॉपर्टी होती है। अब यहाँ पर पॉइंट मेरा यहाँ पर ये नाम है कि ये जड़त्व है क्या, गुण क्या है। चलो ये समझ में आ गया कि हर के पास ये गुण होता है, बट पॉइंट यहाँ पर ये है क्या, इससे हम क्या समझते हैं और ये गुण है क्या, इस गुण के बारे में हम बात अगर करते हैं तो पहले समझते हैं ये गुण है क्या। अब देखिए, जैसा कि मैंने आपको बोला कि जड़त्व निर्भर करता है मास पे, यानी कि द्रव्यमान पे। अब मैं आपको यहाँ पर कुछ उदाहरण देता हूँ, दो उदाहरण दूंगा, उसको अच्छे से समझना। मेरे पास एक लड़का है, ठीक है, ये आपकी तरफ भागता हुआ आ रहा है, और एक है हमारे पास कार, एक हमारे पास कार है जो आपकी तरफ चलती हुई आ रही है, ठीक है। अब पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसका द्रव्यमान चलिए ले लेते हैं दस केजी, चलो दस तो कम हो गया, चलो इसका द्रव्यमान ले लेते हैं सत्तर केजी, ठीक है, और इस कार का तो काफी ज्यादा होगा तो ये ले लेते हैं हजार केजी, उदाहरण ले लेते हैं ना, ये हजार केजी की कार है।
अब हुआ क्या कि ये जो बच्चा है ये अभी रुका हुआ है और कार भी रुकी हुई है। अब मुझे दोनों को धक्का देके चालू करना है, दोनों को मुझे धक्का देके वहां से हिलाना है, यानी कि मुझे उनकी स्थिति में परिवर्तन लेके आना है। अब होता क्या है कि जिसके पास जितना द्रव्यमान होगा, एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जिसका द्रव्यमान ज्यादा उसमें जड़त्व का गुण उतना ही ज्यादा। यानी कि द्रव्यमान और जड़त्व क्या सीन है कि जिसमें द्रव्यमान ज्यादा होगा उसका जड़त्व का गुण ज्यादा होगा। और गुण क्या है कि गुण ये है कि जिसका द्रव्यमान ज्यादा उसको रेस्ट से हिलाना उतना ही मुश्किल, यानी कि विराम अवस्था से चलाना उतना ही मुश्किल। और दूसरा चीज क्या कहता है कि अगर ऑलरेडी समझ लो ये ऑलरेडी चलता हुआ आ रहा है, यानी कि भागता हुआ जा रहा है और ये कार चलती हुई आ रही है, दोनों का वेग भी समान है, दोनों की वेलोसिटी क्या है, सेम है। अब दोनों को जब मैं रोकूंगा तो मुझे रोकने में ज्यादा दिक्कत किसको होगी, कार को। तो कार को चलाने में भी दिक्कत है और कार को रोकने में भी दिक्कत है। क्यों? क्योंकि कार का द्रव्यमान क्या है, ज्यादा है। कार का द्रव्यमान क्या है, ज्यादा है। तो जिसका द्रव्यमान ज्यादा उसमें यह जड़त्व का गुण, और जड़त्व का गुण क्या कहता है, कोई भी वस्तु को हिलाने के लिए यानी कि रेस्ट से चलाने के लिए या फिर चलती वस्तु को रेस्ट पर लाने के लिए, विराम अवस्था में लाने के लिए वो जो हमें अलग से बल लगाना पड़ता है वो जड़त्व का गुण होता है। यानी कि आप ये कह सकते हो कि जिसमें जड़त्व का गुण जितना ज्यादा उतना उसकी परिस्थिति, अवस्था या फिर हम स्टेट बोलते हैं उसको बदलना ही उतना मुश्किल। यानी कि जिसका मास ज्यादा होगा उसमें ये गुण ज्यादा होगा। कौन सा गुण? कि आप उसको हिलाने के लिए भी ज्यादा बल लगाना पड़ेगा और उसको रोकने के लिए भी उसमें ज्यादा बल लगाना पड़ेगा। सबको समझ में आया? यानी कि वो आसानी से हिलेगी भी नहीं और वो आसानी से रुकेगी भी नहीं। तो ये जो गुण होता है इसी को हम जड़त्व कहते हैं, इसी को हम इनर्शिया कहते हैं। तो हर वस्तु में इनर्शिया, आप में भी इनर्शिया है, मेरे में भी इनर्शिया है, इस पेन में भी इनर्शिया है, बोर्ड में भी इनर्शिया है। तो इनर्शिया हर चीज में है, जड़त्व हर चीज में है, और हर वस्तु का जड़त्व निर्भर करेगा उसका द्रव्यमान कितना है। आ, कार में ब्रेक तो है <laughs> कार में ब्रेक है, ठीक है। तो इसका मतलब समझ में आ गया, ओके। तो जड़त्व एक बार समझ में आ जाएगा तो ये नियम भी अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जड़त्व का नियम क्या कहता है, तो जिसके पास जितना ज्यादा द्रव्यमान उतना उसकी अवस्था में परिवर्तन करना मुश्किल। तो जिसका मास ज्यादा होगा उतना ही उसको हमें हिलाना मुश्किल है, यानी कि उसको रेस्ट से चलाना मुश्किल है, और जितना ही द्रव्यमान ज्यादा, इनर्शिया ज्यादा, उसको रोकना उतना ही मुश्किल होगा। सभी को यह उदाहरण समझ में आया? एक बार कमेंट बॉक्स में यस लिख देना। अब यहां पर समझते हैं कि दो तरीके की स्थिति होती है, दो तरीके के स्टेट होते हैं, या हम इसको अवस्था बोलते हैं, है ना। अवस्था हम अवस्था दो प्रकार की हमें लेनी है यहाँ पर। पहली होती है रेस्ट और दूसरा बहुत अच्छे से सुनना, इसको बोलते हैं कांस्टेंट वेलोसिटी, यानी कि जिसको हम यूनिफॉर्म motion कहते हैं। हिंदी में कहें तो ये हो गया हमारा विराम अवस्था और ये हो गया हमारा एक समान गति या समान गति कह सकते हैं, समान वेग कह सकते हैं। तो अगर कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वो विराम अवस्था में रहना चाहती है। अगर कोई वस्तु नियत वेग के साथ चल रही है, समान वेग के साथ चल रही है, तो वो उसी में चलना चाहती है। अगर आपको किसी भी वस्तु का अवस्था अगर बदलना है, यानी कि अगर आपको किसी भी बॉडी की अगर आपको स्टेट बदलनी है, अवस्था बदलनी है, तो आपको बाहर से बल लगाना पड़ता है। तो ये होता है हमारा जड़त्व का नियम। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं न्यूटन की, तो न्यूटन ने यही आइडिया को उठाया और न्यूटन ने यही चीज को वापस दोहरा दिया। न्यूटन ने इनर्शिया का नाम नहीं लिया, न्यूटन ने बस सीधा ये बोला कि कोई भी वस्तु अगर रेस्ट पे है तो वो रेस्ट में रहना चाहती है। अगर कोई वस्तु नियत वेग के साथ चल रही है, जैसे अभी यहाँ पर आपको गतिमान लिख रहा है, बट ये गतिमान आप ध्यान में रखना, गतिमान का मतलब ये भी तो होता है कि उसमें त्वरण हो, अभी त्वरण की यहाँ पर बात नहीं हो रही है, तो गतिमान का यहाँ पर आप मतलब समझ जाना, इसका मतलब है नियत वेग। तो अगर कोई वस्तु नियत वेग से चल रही है या सामान्य गति कर रही है, उन दोनों ही केस में वो अपनी अवस्था को कंटिन्यू रखना चाहेगी, वापस उसको उसी में रखना चाहेगी जब तक आप उस पर बाहर से बल नहीं लगाएंगे। अब मेरा एक आपसे प्रश्न है कि अगर मैं एक आ, आप समझते हो जो चक्का होता है ना, गाड़ियों का चक्का, अगर वो गाड़ी का चक्का अगर मैं यहाँ पर अभी जमीन पर चलाता हूं, है ना, जमीन पर अगर उस गाड़ी गाड़ी के चक्के को मैं ऐसे रोल करता हूं तो थोड़ी देर बाद जाकर वो गाड़ी का चक्का रुक जाएगा। सिंपल सी चीज है। तो मेरा प्रश्न है वो रुका कैसे? तो रुका इसीलिए कि आपने सर बोला कि वो रुकेगा नहीं, वो जिस भी परिस्थिति में उस परिस्थिति में रहेगा, और हमने चक्के को रोका नहीं तो चक्का रुका क्यों? तो चक्का इसलिए रुका क्योंकि घर्षण बल वहां पर लगा है। एक बार अगर आपने सतह से घर्षण बल हटा दिया तो क्या वो चक्का कभी रुकेगा? नहीं रुकेगा। वैसे तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम घर्षण बल पूरा ही हटा दें, बट माना जाता है कि अगर आप घर्षण बल पूरा हटा दोगे सतह से, फ्रिक्शन फोर्स को जीरो कर दोगे, तो जब अगर आप वो चक्के को उस पर चलाओगे तो चक्का कभी नहीं रुकेगा। तो यही हमारा न्यूटन का नियम है। अगर आपने बाहरी बल किसी वस्तु पर नहीं लगाया तो वस्तु जिस भी अवस्था में है, जिस भी अवस्था का मतलब इन दोनों अवस्था में है, तो वस्तु उसी अवस्था को कंटिन्यू रखेगी, यानी कि उसी को वो लगातार करती रहेगी। सभी को मेरी बात समझ में आ गई है? ओके, अब बात आता है कि इस लॉ से हमें क्या समझ में आया। इस लॉ का अगर मैं बोलूं मेन उद्देश्य क्या है, तो इस लॉ से हमें इनर्शिया का यानी कि जड़त्व का मीनिंग समझ में आया कि जड़त्व होता क्या है। अब एक बार एक प्रश्न पूछा गया था कि तीन वस्तुएं अगर आपको मैं दे दूं और तीनों वस्तुओं में जिसका द्रव्यमान ज्यादा है तो उसका क्या ज्यादा होगा, इनर्शिया। और ये बहुत ही सिंपल सी चीज भी है, ठीक है सर। गतिमान अवस्था और नियत वेग दोनों का मतलब एक ही है क्या? नहीं, गतिमान का मतलब है चलना अगर कोई वस्तु चल रही है तो जरूरी थोड़ी है कि उसका वेग नियत हो। बात समझ में आ रही है कुंदन? यहाँ पर ये वर्ड लिखा हुआ है ना गतिमान, गतिमान का मतलब होता है चलना। अब हो सकता है वस्तु चल रही है बट उसका वेग बदल रहा है, तो वो नियत वेग नहीं है। वेग बदल सकता है ना, तो वो तो गतिमान तो रहेगी, बट वेग तो नियत है, वेग तो अनियत है, तो वो नहीं लेना है। हम उसकी बात कर रहे हैं जब नियत वेग से वस्तु चले। अगर वस्तु का वेग बदल गया, इसका मतलब उस पर कोई ना कोई बल लग रहा है। उसके बारे में हम सेकंड लॉ में बात करेंगे। सबको समझ में आ गया? ठीक है, हाँ। अब रही बात क्वेश्चन की, ये क्वेश्चन पता नहीं मुझे कितनी बार बच्चों ने पूछा है कि सर डेफिनेशन ऑफ फोर्स किस लॉ ने दी है, या फिर हम बोल सकते हैं कि इक्वेशन या फिर फॉर्मूला कहाँ से हमें मिला है। तो डेफिनेशन ऑफ लॉ, जो डेफिनेशन ऑफ जो फोर्स है उसको हम सेकंड लॉ से लेते हैं, ठीक है। इसके बारे में काफ़ी बच्चों से मेरा आर्ग्यूमेंट भी हुआ है, तो मैं आपको यही बोलता हूं कि अगर आपको लगता है फर्स्ट से, बट मेरे हिसाब से फर्स्ट लॉ बिल्कुल नहीं है, मेरे हिसाब से सेकंड लॉ है। फोर्स की डेफिनेशन, बल की परिभाषा, बल का सूत्र, दोनों हमें न्यूटन के सेकंड लॉ से पता चलते हैं। सभी को क्लियर है? तो इस बारे में हम अपन और बात नहीं करेंगे बिकॉज ये पहले भी हमने काफ़ी ज़्यादा इस बारे में डिस्कशन किया है। तो इसका नियम, जो बल की जो डेफिनेशन है वो इस लॉ से मैं नहीं कहता हूँ, मेरे हिसाब से वो सेकंड लॉ है, ठीक है। बाकी अगर आपको ऐसा लगता है कि सर फर्स्ट होना चाहिए, बट मेरे हिसाब से फर्स्ट नहीं है, तो ठीक है, ओके। जड़त्व का जिसका ज़्यादा होगा संवेग ज़्यादा होगा सर। अभी संवेग पे आते हैं ठाकुर, अभी संवेग मैंने पढ़ाया नहीं है तो अभी संवेग के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। अब बात आती है कि सर क्वेश्चन कैसे आएंगे, तो क्वेश्चन तो सबसे पहले आपको यही आ जाएगा कि इस नियम का और क्या नाम है, ये नियम किसने दिया था, है ना। अब दूसरा प्रश्न यहां से उठता है कि इस पे और क्वेश्चन कैसे आएंगे, तो वो आएंगे उदाहरण पे आधारित, यानी कि बेस्ड ऑन एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, उदाहरण की अगर हम बात करें, तो इसके कुछ उदाहरण जो है उसके बारे में हमें ध्यान में रखना है। अच्छा, कहा जाता है कि ये जो पहला नियम है असल में ये पागल बनाने वाला नियम है, यानी कि इस नियम से हम कणों को, पार्टिकल को, चीजों को पागल बनाते हैं, हम उनको पता ही नहीं चलने देते कि क्या हुआ। इसका क्या मतलब है तो मैं समझाता हूं, ठीक है। यानी कि अगर मैं ये जड़त्व के नियम को लेके चलूं, समझो मेरे पास एक चादर है, चादर छोड़ो, एक हाँ एक कपड़ा है, इस कपड़े के ऊपर मैंने एक सिक्का रखा, क्या रखा, सिक्का रखा, इस कपड़े के ऊपर मैंने सिक्का रखा, और ये जो कपड़ा है वो एक टेबल पर पड़ा है। कहाँ पड़ा है, टेबल पर ये कपड़ा पड़ा है। ये जो चीज आपको बता रहा हूं ये आप घर पे भी कर सकते हैं। अब मैंने क्या किया, इस कपड़े को झटके से खींचा, इस कपड़े को मैंने झटके से खींचा, तो थोड़ी देर बाद मैंने क्या देखा कि वो जो चादर है वो तो निकल गई, बट सिक्का वही का वही पड़ा है। ऐसा होता है जब आप झटके से चादर को खींचोगे, ठीक है। हाँ, वो पहले का लिखा हुआ है फर्स्ट लॉ, मेरा मैंने जो बोला है वो सेकंड लॉ से है, ठीक है। सर क्वेश्चन न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या करना है, क्वेश्चन समझ में नहीं आया। बुक में मैं चेंज करवाऊंगा अभी नेक्स्ट साइकिल में, ठीक है।
<laughs> चलो इधर ध्यान दो, ठीक है। अब देखो इस चादर को जैसे ही हमने खींचा तो ये चादर निकल गई, बट सिक्का वहीं का वहीं रह गया। तो ये क्या हुआ, अब यहाँ पर ये नियम कैसे लागू हुआ? हुआ क्या कि इस कण का, इस मतलब सिक्के का अगर हम देखें तो द्रव्यमान ज्यादा था, तो आपने झटके से चादर को खींचा, कण को अभी भी लग रहा है मैं रेस्ट पर हूं, कण को क्या लगा, मैं अभी भी रेस्ट पर हूं, विराम अवस्था में हूं, तो वो कण जो है वो पार्टिकल है या फिर जो सिक्का है वो वहीं का वहीं रह गया और चादर निकल गई। यानी कि अगर आप झटके से एकदम से फोर्स देते हो तो कण को यानी कि पार्टिकल को पता नहीं चलता कि उसकी अवस्था में परिवर्तन हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर जो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज आती है कि इस पे और कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो एक बस वाला क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वो बस वाला क्वेश्चन भी समझते हैं और वहां पर भी यही वाला सेम रूल है। देखो बस वाले में दो चीजें होती हैं, एक तो ये होता है कि अगर आप बस में खड़े हैं, ठीक है, अगर आप बस में खड़े हैं और या बस की सीट पर बैठे हैं और बस अचानक से स्टार्ट हो जाए, पहला केस। दूसरा केस ये है कि अगर बस आपकी चल रही है, ऑलरेडी बस चल रही है, बट अचानक से बस रुक जाए, दोनों केस में आपको बात करनी है कि क्या होगा, यानी कि पहले केस में और दूसरे केस में क्या होगा उसके बारे में हम बात करते हैं। अब देखिए हुआ क्या, एकदम से बस यहां पर स्टार्ट हुई, तो इसको हम बोलते हैं सडन स्टार्ट। सडन स्टार्ट का मतलब है अचानक से चलना, और ये होता है सडन स्टॉप। सडन स्टॉप का मतलब है अचानक से रुकना। इसका मतलब अचानक से जब बस चलती है या अचानक से रुकती है तो हमारी जो बॉडी है, हमारा जो शरीर है वो आगे जाता है कि पीछे जाता है, इसके बारे में बात करनी है, ठीक है। सर एग्जाम में क्वेश्चन आए न्यूटन का फर्स्ट लॉ, जड़त्व का नियम, जड़त्व का नहीं करें, नहीं, law of motion, law of inertia तो है ही है ना विष्णु, मैं फोर्स की डेफिनेशन की बात कर रहा हूं, ठीक है। ओके, जड़त्व का नियम तो होता ही है। अब देखिए यहां पर क्या हुआ, जब हमने एकदम से गाड़ी को स्टार्ट किया तो होता क्या है कि जब हम इस बस में खड़े हैं तो अभी हमारी वस्तु किस पे है, रेस्ट पर है। वस्तु को लगता है देखो बस रुकी हुई है तो हमारी वस्तु भी क्या है, रेस्ट पर है, विराम अवस्था में है। तो मेरे नीचे वाला जो गाड़ी के साथ चिपका हुआ पोर्शन है, जो लोअर बॉडी होती है वो तो गाड़ी के साथ चिपकी हुई है, मतलब उस पर रखी हुई है। तो जब गाड़ी एकदम से स्टार्ट होती है तो नीचे वाला जो पैर है हमारे वो आगे की तरफ चले जाते हैं, यानी कि ये बस के साथ पैर आगे चले गए, बट ऊपर वाली बॉडी को अभी भी लगता है कि मैं रेस्ट पर हूं, विराम अवस्था में हूं। तो उसको थोड़ा समय लगता है समझने में, क्योंकि ऊपर वाली जो बॉडी होती है उसका द्रव्यमान ज्यादा होता है, है ना। तो जितना ज्यादा द्रव्यमान उतना उसका इनर्शिया ज्यादा, और जितना इनर्शिया ज्यादा उतना उसको लेट पता चलेगा कि मेरी स्थिति में परिवर्तन आ चुका है। तो वैसे ही यहाँ पर होता है, तो जैसे ही बस एकदम से चलती है तो हमारे पैर तो बस के साथ चले जाते हैं, बट हमारी ऊपरी भाग, हमारी ऊपरी बॉडी जो है वो वहीं पर रुकी रहती है, यानी कि वो रेस्ट पर रहती है। अब आप खुद सोचो, ये इंसान है, एकदम से इसके पैर आगे कर दूं तो ये बॉडी तो यहीं पर है, बट पैर आगे हो गए, और जब पैर आगे होते हैं तो हमें लगता है हम पीछे जा रहे हैं। हम एकदम से कहते हैं ना झटका लगता है तो पीछे जाता हूं। पीछे जाने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपकी जो ऊपरी बॉडी है वो तो रुकी हुई थी, पैर आगे चले गए, ठीक है। तो ये यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर अपन क्या बोलेंगे, बैकवर्ड। बैकवर्ड यानी कि पीछे की ओर झुकना, है ना, पीछे की ओर झुकना। अब यहाँ पर यह क्वेश्चन आता है कि बस अगर एकदम से स्टार्ट होती है तो हमारी बॉडी किस तरफ जाती है, पीछे की तरफ कि आगे की तरफ? तो आप बोलोगे पीछे की तरफ झुकना, बट असलियत में होता क्या है, बॉडी तो वहीं रहती है ऊपर वाली, बट पैर आगे चले जाते हैं, ठीक है। अब दूसरा केस देखते हैं, ऑलरेडी गाड़ी चल रही थी और एकदम से गाड़ी वाले ने ब्रेक मार के गाड़ी को रोक दिया। और जब गाड़ी को रोकते हैं तो हमने कई बार देखा हम आगे की तरफ ऐसे आ, क्या हुआ भाई, गिर जाऊंगा, गिर जाते हैं ना। तो उसमें क्या होता है, अब देखो जब ये गाड़ी एकदम से चल रही थी तो वस्तु को पता चल गया, मतलब बॉडी को पता चल गया कि भैया मैं motion में हूं, तो वो संभल गया और संभल के वो वापस सीधा खड़ा हो गया। अब बॉडी मतलब उसको लग रहा है कि मैं motion में हूं, तो अपर बॉडी भी motion में आ गई, लोअर बॉडी भी motion में आ गई और ये बस भी motion में आ गई, ठीक है, सब अच्छा चल रहा है। एकदम से उसने ब्रेक मारा, एकदम से क्या किया, ब्रेक मारा, तो नीचे वाली बॉडी तो बस के साथ चिपकी हुई है, यानी कि उस पर लगी हुई है, तो नीचे वाले जो पैर हैं वो तो बस के साथ वहीं रुक गए, बट अपर बॉडी को अभी भी क्या लग रहा है कि भैया मैं तो गति में हूं, मैं तो motion में हूं, तो उसको संभलने में टाइम लगता है, उसको समझने में टाइम लगता है। कहा ना पागल बनाने का नियम, तो पागल बना दिया उसको। तो एकदम से जब हमने ब्रेक मारा तो ये ऊपर वाली बॉडी जो है वो अभी भी चल रही है, उसको लग रहा है मुझे तो सीधा जाना है, बट पैर तो आपके रुक गए, तो इस केस में हम आगे की तरफ झुक जाते हैं। तो इसमें अपन लिख देंगे फॉरवर्ड, फॉरवर्ड यानी कि आगे की तरफ। तो ठीक है, अब सभी को बात समझ में आ गई। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जब हम बस को एकदम से स्टार्ट करते हैं या एकदम से रोकते हैं तो क्या होता है, अब एकदम से यहाँ पर मतलब है कि आपको ये चीज सडनली करनी पड़ेगी, एकदम जल्दबाजी में करनी पड़ेगी, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, एक और क्वेश्चन आता है कि अगर मुझे किसी कपड़े को सुखाना है, आपने कपड़े धोए, आपको कपड़े सुखाने हैं, तो आप उसको झटकते हो। झटकने का क्या कारण है? झटकने का कारण यह है कि एकदम से अगर मैं कपड़े को झटकूंगा तो कपड़ा तो था वो तो एकदम से motion में आ जाएगा, बट अभी भी जो पानी की बूंदें हैं उनको लगा हम रेस्ट में हैं तो वो वहीं पर टिकी रहेंगी और पानी की बूंदें वहां से वहीं की वहीं रहेगी और कपड़ा वहां से निकल जाएगा, जिससे वो पानी की बूंद नीचे गिर जाएगी, ठीक है। एक और एग्जाम्पल है कारपेट में से, चादर में से धूल को झाड़ना। जब हम धूल झाड़ते हैं, कारपेट को झाड़ते हैं, तो उसमें भी यही होता है कि मिट्टी जो होती है वो वहीं पर रुकी रह जाती है और कपड़ा वहां से निकल जाता है। तो इसमें ध्यान रखना कि इस सब में जड़त्व का नियम लग रहा है, लॉ ऑफ इनर्शिया लग रहा है। सबको समझ में आ गया? ये व्यंजक क्या होता है कुंदन, परिभाषा की बात कर रहे हो? देखो ये क्वेश्चन मैं अब लास्ट बार जवाब दे रहा हूं, प्लीज एक बार अच्छे से सभी सुन लें। motion की सॉरी, फोर्स की परिभाषा, फोर्स का सूत्र, फोर्स का समीकरण हमें कहां से मिलता है? न्यूटन के सेकंड लॉ से मिलता है। ये मेरा फाइनल आंसर है, प्लीज जिसको मानना है प्लीज मान लें। बार बार एक ही चीज मैं रिपीट नहीं करूंगा, मैं फिर एक बार बोलता हूं कि motion, फोर्स की डेफिनेशन, फोर्स की इक्वेशन motion के, आ, अपने न्यूटन के सेकंड लॉ से मिलती है, जो हम आगे जाके पढ़ेंगे। देखो ये क्वेश्चन मुझे बहुत बच्चे पूछते हैं, मैं आपको बस एक जवाब देना चाहूंगा। जब तक मुझे जिसके बारे में पता नहीं है तो मैं कैसे बताऊंगा ये उसकी परिभाषा दे रहा है। एक सिंपल सा उदाहरण देता हूं और इसके बाद मैं इस बारे में बात नहीं करूंगा। अगर मैं आपसे बोलूं मेरी परिभाषा क्या है, मैं मनप्रीत जो मेरी परिभाषा क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि आप मनप्रीत, आपके फादर का नाम ये, दादे का नाम ये, है ना। तो आपको मुझे परिभाषित करने के लिए मेरे पापा के दादा सबका इस्तेमाल करना पड़ेगा ना, मेरे को समझने के लिए मेरी पीढ़ी को समझना पड़ेगा। अगर आपको बल की परिभाषा देनी है तो बल किससे बना है उसके बारे में बात करोगे या ये बोलोगे एक बल है? आपने क्या समझा कि फर्स्ट लॉ में क्या बोला, बल जब नहीं है या बल लगता है तो इनर्शिया मतलब उसका अवस्था चेंज होता है। तो यहां पर बल की परिभाषा नहीं दी है, यहां पर सिर्फ ये बोला है कि बल होगा या नहीं होगा। अब बल की जब परिभाषा समझनी है, बल किससे बना है, तो वो तो हमारा त्वरण से बना है, द्रव्यमान से बना है, वो तो सेकंड में आ रहा है। सबको समझ में आ गया। ये लास्ट बार मैंने इसका जवाब दिया है, तो प्लीज इस पे ज्यादा ज्यादा ना करें। बुक में लिख चुका था जो पहले से, उसको मैंने चेंज करवाऊंगा, तो प्लीज थोड़ा सा इस चीज को खुद समझें, मेरी बात को ना माने, खुद समझें। जो चीज के बारे में आप जानते नहीं हो तो आप उसकी परिभाषा कैसे दोगे? आप मुझे बताओ कि संवेग की परिभाषा आप बिना द्रव्यमान के और वेग के कैसे दोगे? क्या मुझे कोई दे सकता है तो बता दे। आप मुझे बताओ संवेग की परिभाषा आप बिना द्रव्यमान बिना वेग के दे सकते हो क्या? हाँ या नहीं? बिना वेग को समझाए, बिना द्रव्यमान को बताए, क्या आप क्या आप संवेग को समझा सकते हो? तो उसका जवाब मुझे मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो अब इस पे अपन और डिस्कशन नहीं करेंगे। तो ये कुछ एग्जाम्पल जो मैंने अभी आपको समझा दिए हैं, पेड़ों से फल का गिरना, फ्रूट का गिरना, ये भी इसका उदाहरण है। ठीक है, चलिए अब आता है हमारा न्यूटन का सेकंड लॉ। देखो मेरी बात कोई मत मानो, कोई दिक्कत नहीं है, जो मैं तुक रख रहा हूं वो अगर आपको गलत लगता है तो कोई बात नहीं, बट जो मैं एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं उसमें कोई गड़बड़ लग रही है तो आप मुझे बता सकते हैं। बाकी जो लॉजिक है, लॉजिक इंपॉर्टेंट होता है समझना। अगर आपको कोई बोलता है कि फर्स्ट लॉ से परिभाषा आती है तो उसे पूछो कैसे आई, कैसे हमने बल को परिभाषित किया पहले लॉ में, मुझे बस इतना बता दो। ठीक है, उसको पूछ लेना कि ऐसा क्यों हुआ, और अगर बताता है अच्छा जवाब तो मुझे भी जरूर बताएं, हो सकता है मुझे नहीं पता हो इस बारे में। ठीक है, बट मेरे हिसाब से सिंपल सा लॉ है, जिस चीज की परिभाषा आपको चाहिए उसके लिए वो किससे बना है वो पता होना चाहिए, तो वो सेकंड लॉ में अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ठीक है, अब देखिए अभी तक आपने पहले नियम में देखा कि बल जीरो था। बल जीरो का मतलब बल जब नहीं होता तो बॉडी जिस भी अवस्था में है, अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहेगी, अगर वो motion में है तो motion में रहेगी। ये हमने पहले नियम में देखा। अब एक चीज ध्यान रखना कि जब बल जीरो होता है किसी भी वस्तु पर तो उसकी अवस्था नहीं बदलती, बट जैसे ही उस वस्तु पे बल लगता है तो उसकी अवस्था बदल जाती है, उसकी स्टेट बदल जाती है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो पहले लॉ के अंदर हमने बल को नहीं समझा कि बल क्या है, बल के बारे में हमने ज्यादा बात नहीं करी, बस हमने ये बोला कि बल नहीं होता तो अवस्था नहीं बदलती, बल होता है तो अवस्था बदल जाती है। अब ये समझते हैं बल करता क्या है, हम बल को जब लेके आते हैं तो होता क्या है उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ, अगर एक वस्तु है ना, अगर एक वस्तु, एक पहले अच्छी सी कार बनाते हैं, आज मैं कार बनाना सीख के आया हूं, एक वीडियो देखी थी कि उसमें वो कार बनाता था बहुत मस्त वाली, तो ट्राई करते हैं कि मेरे से बनती है क्या वो कार। वो कार कुछ इस तरीके से वो बना रहा था, तो चलिए देखते हैं क्या ये मेरे से कार बनती है। पता नहीं क्या था, चलो छोड़ो, <laughs> कार को नॉर्मली बना लेते हैं अपन। ठीक है, अच्छा मेरा प्रश्न है यहाँ पर कि समझ लो ये कार है हमारे पास, ठीक है, अब ये जो कार है ये अभी एक समान गति से आगे की तरफ चल रही थी, अभी इसकी स्पीड है 10 मीटर पर सेकंड, और मैं कह रहा हूं ये लगातार चल रही है, ये लगातार चल रही है आगे की तरफ, इसकी हेडलाइट ये बना देते हैं, तो ये लगातार आगे की तरफ चल रही है। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इसको आगे से धक्का मारा, आगे से मतलब इस पर बल लगाया, तो कुछ ही सेकंड के बाद क्या होगा, तो कुछ ही सेकंड के बाद ये होगा कि ये जो कार है इसकी स्पीड पहले से कम हो जाएगी, सही बात है ना। तो जैसे ही आपने इस पर बल लगाया तो समझ लो इसकी स्पीड हो गई 8 मीटर पर सेकंड। फिर पता क्या चला कि वस्तु की जो चाल है वो बदल गई बल लगाने से, यानी कि जब आप किसी बॉडी पर बल लगाते हो, फोर्स लगाते हो, तो इसका क्या मतलब है कि उस बॉडी का त्वरण उसमें आ जाता है। यानी कि अगर आप ये बोल दो कि जिस वस्तु में त्वरण है, देखो बहुत सरल भाषा में समझाता हूं, अच्छे से समझना, जिस भी जिस भी बॉडी के अंदर एक्सेलरेशन है, जिस भी वस्तु में त्वरण है, उसका एक ही मतलब होता है, मैं फिर बता रहा हूं, इसका मतलब कोई ना कोई बल उस पे लग रहा है। तो बल की पहचान क्या है? किसी भी वस्तु पर बल लगने की पहचान यह है कि वो वस्तु के त्वरण को बदल, सॉरी, उस वस्तु में वो त्वरण को लेके आता है। यानी कि जिस भी वस्तु में त्वरण है, जिस भी बॉडी में एक्सेलरेशन है, तो इसका मतलब उस बॉडी पर कहीं ना कहीं फोर्स लग रहा है। तो मैं ये भी कह सकता हूं, अगर किसी वस्तु में त्वरण नहीं है, अगर किसी वस्तु में त्वरण नहीं है तो इसका मतलब उस पर कोई बल नहीं लग रहा। बिल्कुल सही ये मेरा एक्सप्लेनेशन है, सभी को ये बात समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। अब हुआ क्या कि जैसे ही आपने बल लगाया तो इसका क्या बदला, वेग बदला, चाल बदली, और जब चाल बदलती है तो संवेग बदलता है। क्या बदलता है? संवेग। अभी मैं जो आपको त्वरण की बात कर रहा हूं ना, वो अभी आपको मैं प्रूफ करूंगा, ठीक है। लेट से इस कार का द्रव्यमान m है, तो द्रव्यमान तो बदलेगा नहीं, मास तो बदलेगा नहीं। तो जैसे ही मैंने फोर्स लगाया तो वस्तु का वेग बदला, वेग बदला तो संवेग बदला, क्योंकि संवेग वेग से ही मिलकर बनता है। तो जैसे ही वेग बदला संवेग बदला, लेट से ये 10 से 8 पे आ गया, समझ लो टी समय में, कुछ टी समय लिया इसने वेग को बदलने में, तो उतना ही समय संवेग के बदलने में होगा। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि बल समानुपाती है संवेग में परिवर्तन की दर के, यानी कि जितना आप इस पे बल लगाएंगे। मैं एक उदाहरण देता हूं, अभी मैंने इस पे पहले बल लगाया था समझ लो 10 न्यूटन, और अब मैंने लगाया इस पे 20 न्यूटन, तो सही बात है ना। तो जैसे जैसे आप बल को बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे वेग कम होता जाएगा या उसमें परिवर्तन होता जाएगा, और जितना परिवर्तन होगा उतना संवेग में भी परिवर्तन होगा। तो मैं यहां से क्या समझा, मैं यहां से यह समझा कि किसी भी वस्तु पर जो बल लगता है वो उसके संवेग में परिवर्तन करता है किसी टी समय में। सभी को समझ में आया? आपके सामने ये समीकरण भी है। अब मैं त्वरण वाली बात पे आने वाला हूं। इस संवेग, मतलब इस समीकरण में अगर आप ये समानुपाती का चिन्ह हटाओगे तो एक कांस्टेंट आता है, गुणांक आता है, तो उस गुणांक को हम हटा देते हैं। सर पी क्या होता है? पी मैं लिख देता हूं संवेग। अभी संवेग अच्छे से पढ़ेंगे आगे जाके, बट अभी आप ये समझ लो संवेग जो होता है, मोमेंटम जो होता है वो वेग की वजह से बदलता है, ठीक है। अब देखिए ये जो समीकरण है मैं वापस लिखता हूं, तो F हो गया संवेग में परिवर्तन की दर, सही है। इसको मैं खोल देता हूं, अभी मैं आपको बता देता हूं संवेग क्या होता है, mv यानी कि द्रव्यमान, संवेग होता है द्रव्यमान इंटू वेग, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं P2 two minus P one by T, संवेग में परिवर्तन तो यही होगा P2 two minus P one, ठीक है। अब F is equals to, पहला संवेग P2 है तो ये हो गया M V two minus M V one upon T, सही है। अब इसमें से मैं m को बाहर लेता हूं, तो m को बाहर लूंगा तो अंदर क्या बचा, V2 minus V one by T, सही है। अब V2 minus V one by T क्या होता है, त्वरण ही तो होता है, तो F का फॉर्मूला क्या आ गया, F equals to M A. अब देखो जब से ये नियम स्टार्ट किया है मैं सिर्फ और सिर्फ बल की बात कर रहा हूं।
अगर P इक्वल्स टू एम के नजरिए से चला जाए तो F से मास भी चेंज होना चाहिए, उस पर भी मैं आ रहा हूं अभी, ठीक है लक्ष्य, अभी मैं उस पर भी आ रहा हूं। मास अगर बदलेगा तो क्या होगा और अगर मास नहीं बदलेगा तो क्या होगा। अच्छा, मेरा पॉइंट यहां पर यह है कि अब आप खुद देख सकते हैं इस पूरे नियम में मैं किसकी बात कर रहा हूं। क्या मैं इस पूरे नियम में जड़त्व की बात कर रहा हूं? नहीं। क्या मैं इस नियम में अवस्था की बात कर रहा हूं? ज्यादातर नहीं। मैं इस पूरे नियम में बल की बात कर रहा हूं, फोर्स की बात कर रहा हूं। तो भैया आंसर तो ऐसे ही मिल गया ना। तो फोर्स की परिभाषा, फोर्स की डेफिनेशन, फोर्स का फॉर्मूला हमें यहीं से तो मिल रहा है। फोर्स के बारे में हम बात कर रहे हैं ना, तो फोर्स की परिभाषा यहीं से मिलेगी ना। तो F इक्वल्स टू क्या हो गया, ma। अब एक चीज यहां से समझना, F इक्वल्स टू ma है, क्या इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं, F समानुपाती है A के? बिल्कुल। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में यही तो बोला था कि जिस भी वस्तु में जितना त्वरण आएगा इसका मतलब उस पे उतना ही बल लग रहा है। तो बल और त्वरण समानुपाती होते हैं। उल्टा भी कह सकते हैं, जहां जहां पर बल लगेगा वहां वहां पर त्वरण आएगा, और उल्टा कह सकते हैं जहां जहां त्वरण है मतलब वहां वहां बल है। तो अगर मैं आपसे ये बोलूं कि कहीं किसी बॉडी पर अगर फोर्स लग रहा है उसकी पहचान क्या है, तो आप पहचान देखेंगे त्वरण। अगर उस वस्तु में त्वरण है तो हंड्रेड परसेंट वहां पर फोर्स लग रहा है, और अगर वहां पर अगर वहां पर त्वरण नहीं है तो हंड्रेड परसेंट वहां पर फोर्स नहीं है। समझ में आ गया? सेकंड लॉ संवेग, हाँ इसको एक और नाम से भी जानते हैं, उस पर भी आऊंगा मैं। उसको संवेग इंपल्स का लॉ भी बोलते हैं, यानी कि सॉरी मोमेंटम इंपल्स का लॉ, संवेग आवेग का नियम भी कहते हैं, उसके बारे में भी बात करूंगा, ठीक है। अच्छा, तो कुल मिला के अभी हमें यह समझना है, दो चीजें समझनी है, उस पर बात करते हैं। पहला तो ये फॉर्मूला देखो एक एफ का, संवेग में परिवर्तन की दर, और इसको सॉल्व करके आया F equals to M A. तो ये दो फॉर्मूले आप सभी को आने चाहिए। ये दोनों फॉर्मूले किसके हैं? बल के हैं। अच्छा, अब एक लक्ष्य ने अच्छा क्वेश्चन पूछा था कि सर अगर गाड़ी है, सोचो गाड़ी मैं पूरी टैंकी फुल करा के चल रहा हूं। हाँ बिल्कुल सही ठाकुर, बिल्कुल सही बोला आपने, सही बात है ना, एक समान गति होगी तो त्वरण जीरो होगा, ठीक है, ओके। अच्छा, मेरा पॉइंट यहां पर यह है कि दो कंडीशन होती है, या तो मेरा मास नियत रहेगा, मास मेरा कैसा रहेगा? नियत, द्रव्यमान मेरा कैसा रहेगा? नियत। दूसरा केस ये हो सकता है कि द्रव्यमान मेरा बदले, द्रव्यमान बदले। दोनों केस समझते हैं क्या है। देखो, जब मेरा द्रव्यमान नियत रहेगा तो इसका क्या मतलब है, समझो ये पेन है, ये पेन जब चल रहा है तो जितना समझ लो ये 100 ग्राम का पेन है तो ये 100 ग्राम का पेन ही रहेगा।
हाँ बिल्कुल, यानी कि ये जो पेन है इसका द्रव्यमान तो यही रहेगा, तो इस केस में द्रव्यमान नियत है, द्रव्यमान नहीं बदलता। ओके, दूसरा कंडीशन ये है कि समझ लो मैंने गाड़ी का एग्जांपल लिया, रॉकेट का एग्जांपल लिया, तो जब मैं गाड़ी और रॉकेट की बात करता हूं तो जब गाड़ी चलती है, जब गाड़ी चलती है तो भैया पेट्रोल डीजल भी तो खर्च होता है। तो जब मैंने गाड़ी की टैंकी फुल कराई उस समय उसका मास जो था वो अलग था, जब गाड़ी मेरी चल गई तो धीरे धीरे उसका जो पेट्रोल है डीजल है वो तो उड़ रहा है ना, तो इसका मतलब धीरे धीरे उसका मास तो कम हो रहा है। तो यही बात समझानी है मुझे कि अगर मास बदल जाए, अगर द्रव्यमान बदल जाए तो क्या करना है। देखो जब तक हमारा द्रव्यमान नियत रहता है तो हम F equals to M A का सूत्र लगा सकते हैं। बात समझ में आ गई। बट अगर कोई बोल दे कि सर द्रव्यमान अगर बदल रहा है तो क्या करेंगे, तो जब द्रव्यमान बदल रहा है और आपको फोर्स लगाना है तो आप ये पहला वाला लगा दो, इसमें गड़बड़ क्या है। लेट से मेरा द्रव्यमान m1 से m2 हो गया, तो हमें पता है ना ये डेल पी कितना होता है, m2 v2 minus m1 v1 by T. अब बताओ इसमें क्या दिक्कत है, अगर मुझे दोनों द्रव्यमान भी पता है तो क्या दिक्कत है, वेग भी पता है तो क्या दिक्कत है। तो क्या मैं इसको ऐसे कह सकता हूं कि आप यहां से इस इक्वेशन से आप तो भी बल निकाल सकते हैं, यानी कि अगर आपका बल नियत है तो आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगा दें, और अगर बल बदल रहा है, सॉरी द्रव्यमान अगर बदल रहा है तो डायरेक्टली ये वाला फॉर्मूला लगा दें। सभी को क्लियर है? आज काफी डिस्कशन मैंने इस पे किया है। सर जिसका संवेग कम होगा उसका गतिक ऊर्जा बढ़ेगा। देखो ठाकुर अभी आप बहुत आगे जा रहे हो, अभी ये जो चीजें आप पूछ रहे हो ना, इस सबके जवाब आगे जाके मिलने वाले हैं, ठीक है। वेट और मास अलग अलग होता है ना सर, बहुत अलग अलग होता है, बहुत ज्यादा अलग होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसके बारे में भी बात करेंगे विष्णु। वेट और मास में जमीन आसमान का फर्क है और मैक्सिमम बच्चों को इसका डिफरेंस नहीं पता है। मैक्सिमम का मतलब काफी लोगों को नहीं पता है, तो उसके बारे में भी हम कल बात करेंगे। Sir equal and opposite reaction भी सेकंड लॉ को ही कहते हैं। नहीं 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 निक्की, वो थर्ड लॉ है, वो तीसरा नियम है, वो हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए इसी के साथ आज की क्लास को हम यहाँ पर एंड करेंगे। I hope सभी को आज की क्लास अच्छी लगी होगी, चीजें सीखने को मिली होंगी। देखो मेरा मस ये नहीं है कि मैं जो लिखा हुआ है बोर्ड पे वो पढ़ के चला जाऊं, मेरा काम सिर्फ ये नहीं है जो बोर्ड पे लिखा है वो पढ़कर चला जाऊं, मेरा मेन काम है इसके अलावा आपको क्या-क्या बताना है, तो इसीलिए ये क्लास महत्वपूर्ण है। आज मैं चाहूं तो इस चैप्टर को एक दो दिन में खत्म कर दूं, बस स्लाइड पढ़ूं और आगे चलूं, बट नहीं, मैं चाहता हूं कि जो मैंने बताया वो जिंदगी भर आपके माइंड में रहना चाहिए, ठीक है। बाकी चीजें हम करेंगे और थोड़ा वेट करो, जो जो आपके डाउट्स है ना, गारंटी देता हूं जब ये खत्म होगा कोर्स तो हर चीज आपकी क्लियर होगी और लक्ष्य इस चीज को जानते भी होंगे, ठीक है। चलिए इसी के साथ आज की क्लास को एंड करते हैं। सभी अपना ध्यान रखना, तब तक सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।